चलो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे प्लेस प्लेस वैल्यू क्या पढ़ेंगे प्लेस वैल्यू को हिंदी में क्या बोलते हैं इस्थानिय मान क्या बोलते हैं इस्थानिय मान ठीक है तो इस्थानिय मान क्या होता है हमको इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दसजार यह सब पता है क्या है तो वही किसी नंबर की पोजीशन बताना कि वो किस प्लेस पे है once place पे है कि tens place पे है कि hundred place पे place बोल रहा कि नहीं तो place मतलब हर number का place बताना by place value होता है ठीक जो tens place पे होगा तो क्या उसको जिसे two हम दे जिसे लिखा है 24 अब इसमें हमको two का place value बतानी है तो two किस place पे है मतलब 24 को बनाने में हमको कितने रुपए लगे है 20 और 4 तो 20 कैसे लिखा जाएगा क्यों ये देखो once place के लिए हमको one से multiply करना पड़ेगा tens place के लिए हमको उस number को किस से multiply करना समझ में आया कि नहीं तो अब ये क्या हो जाएगा four बन जा four और two ten जा 20 तो मतलब क्या हो गया two की place value क्या हो गई 20 कितनी चीज़ समझ में आई की नहीं समझ में अगर इसी तरह हमने बोल दिया three four ये इतना बड़ा नंबर है इसमें हमने कहा दिया सब की place value बताओ क्या बोला सब की place value बताओ तो कैसे निकालोगे once place वाले नंबर में one से multiply tens place वाले नंबर में ten से multiply hundred place वाले नंबर में hundred से multiply फिर thousand place वाले नंबर में thousand से multiply समझ में आए कि नहीं मतलब हम क्या देख रहे है one से लेकर last वाले नंबर से first से last वाले नंबर तक क्या देख रहे है one में कोई 0 नहीं एक 0, 2 0, 3 0 इसी तरह जैसे जैसे इधर नंबर बढ़ते चले जाएंगे वैसे वैसे वो 0 बढ़ते चले जाएंगे first वाले नंबर में कोई 0 नहीं मतलब वो one होता है one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh करोट इस तरह समझ में आए कि नहीं आप जैसे सब का निकाल लाँ two वन जा two four ten जा forty five hundred जा five hundred ठीक इसमें three thousand three वन जा three three के वाज इतने zero बोल लिख दो समझ में आया कि नहीं समझ में आया कि place value क्या होती है heading को दिखाओ कि ये place value हमने क्या पढ़ाज place value अगर कोई बोल दे अच्छा ये जैसे नंबर लिखा है तुमको बोल दे कि किसी का नहीं निकालना है केवल तुमको five की place value निकालो किस की place value निकालो five तो कैसे करें केवल हमने five लिखा five into one लिखा क्या लिखा five into one अब हमने देखा five के बाद कितने नंबर है one two three three है ना जितने नमबरों उतने ही वन के बाद लिख दो, समझ में आया कि नहीं, इंटू वन तो जरूर लिखना है, लेकिन हमको देखना है कितने नमबर हैं, जितनी डिजिटों उतने ही जीरो वन में लगा दो, जैसे हमको इस प्लेस का लिखना हो, जीरो इंटू वन तो लिखना है, इंटू-वन तो सब के सार लिखना है लेकिन हमको देखना है कि अभी इसे में जीरो लगाने की ज़रूरत है कि नहीं है, वन जीरो के बाद कोई है नमबर? नहीं है, नहीं है, तो जीरो नहीं लगेगा, समझ में आया आप इसको मॉटिप्लाइ कर के लिए तो फाइव अन्जा फाइव के बाद की इसमें कितने जीरो थे फृ वान टू टू त्री जीरो हमने लगा दिये कंप्लीट हो गया कि नहीं टॉपिक समझ में आया कि नहीं समझ में आया कि प्लेस स्वैलू कैसे निकाली जाती डैन करें आए हाँ चलो ओर करो